नमस्कार, आप देख रहे हैं देश रोजाना। मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की खास खबरों की। असम में बाढ़ से छह लाख से ज्यादा लोग हुए प्रभावित, पैंतीस लोगों की हुई मौत, तो मिजोरम में लैंडस्लाइड से गई तीन लोगों की जान। राहुल गांधी की लोकसभा स्पीकर को चिट्ठी, बयान के हिस्से हटाने का किया विरोध। राहुल ने कहा, मोदी जी की दुनिया में सच को भी मिटाया जा सकता है। लोकसभा में बोले सपा नेता अखिलेश यादव, कहा अर्थव्यवस्था का आंकड़ा छिपा रही सरकार, अब मनमर्जी नहीं चलेगी, जनमर्जी चलेगी। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में दी गई कई अहम प्रस्तावों की मंजूरी। मीटिंग में सुरक्षा गार्डों और शिक्षकों के मानदेय बढ़ाने के प्रस्ताव पर लगी मोहर। जिम्बाब्वे के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय टीम भारत से हुई रवाना। पांच मैचों की सीरीज का पहला मैच छह जुलाई को हरारे स्पोर्ट्स क्लब में खेला जाएगा। हरियाणा में आयुष्मान चिरायु कार्ड से इलाज हुआ बंद, दो सौ करोड़ की पेमेंट रोकने पर प्राइवेट अस्पतालों ने दिया फैसला, मरीजों को करना पड़ रहा है दिक्कतों का सामना। बात करें शेयर बाजार की तो सेंसेक्स ने उनासी हजार आठ सौ पचपन और निफ्टी ने चौबीस हजार दो सौ छत्तीस का हाई बनाया। फिलहाल सेंसेक्स में एक सौ पचास अंक से ज्यादा की गिरावट। आज सोना हुआ सस्ता तो वहीं चांदी हुई महंगी। बता दें गोल्ड इकहत्तर हजार आठ सौ अट्ठावन रुपए पर आया, सिल्वर के दाम अट्ठासी हजार पिचासी रुपए प्रति किलो पहुंची। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की ताज़ा और बड़ी खबरों की। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने एक बार फिर से प्रदेश के कर्मचारियों को बड़ी राहत दे दी है। दरअसल सीएम ने शहरी और ग्रामीण सफाई कर्मचारियों के लिए ऐलान किया है कि नगर पालिकाओं, नगर निगमों और पंचायतों में काम करने वाले सफाई कर्मचारी की मानदेय एक हजार से दो हजार रुपये की बढ़ोतरी के साथ बढ़ा दी गई है। वहीं नगर पालिका और नगर परिषद के सफाई कर्मियों का मानदेय बढ़ाकर सत्रह हजार किया गया है। आपको बता दें कि साथ ही ग्राम पंचायतों की सफाई कर्मचारियों को सोलह हजार रुपये का मानदेय देने की भी घोषणा की गई है। वहीं सीएम नायब सैनी ने घोषणा की है कि सफाई कर्मचारियों के लिए अलग सा पोर्टल भी बनाया जाएगा। हरियाणा में आने वाले समय में विधानसभा के चुनाव हैं, वहीं अब नायब सिंह सैनी की सरकार बम्पर भर्ती निकालने की तैयारियां में है। दरअसल शिक्षा निदेशालय ने हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को बारह सौ जे बी टी की भर्ती का प्रस्ताव भेजा है। विधानसभा चुनाव से पहले haryana सरकार युवाओं को रिझाने के लिए बम्पर भर्ती निकालने की तैयारी कर रही है, जिसमें अकेले पुलिस विभाग में ग्यारह हजार पदों पर भर्ती होगी। इसमें पाँच हजार सिपाही, I R B में एक हजार जवान और एस पी ओ में पाँच हजार पदों की भर्ती कराने का प्रस्ताव है। वहीं इसके अलावा होमगार्ड में पाँच हजार जवानों की भर्ती का भी प्रस्ताव है। इसके लिए डी जी पी शत्रुजीत कपूर ने haryana सरकार को प्रस्ताव भेजा है। वहीं शिक्षा निदेशालय ने haryana कर्मचारी चयन आयोग को बारह सौ जे बी टी की भर्ती का प्रस्ताव भेजते हुए haryana पुलिस की ओर से सरकार को भी भेजे गए पत्र में बताया गया कि प्रदेश में इस समय सिपाही के पंद्रह हजार पाँच सौ इकतालीस पद खाली हैं। आगे विधानसभा के चुनाव है और कानून व्यवस्था संभालने में कर्मचारियों की कमी आड़े आ रही है। इसके चलते पाँच हजार सिपाही, चार हजार पुरुष और एक हजार महिला सिपाही के पद शामिल हैं। इसी प्रकार डी जी पी ने पाँच हजार स्पेशल पुलिस ऑफिसर लगाने की मंजूरी मांगी है। बताते चले कि इससे पहले haryana सरकार ग्रुप सी के इक्कीस हजार पदों को दोबारा से विज्ञापित कर चुकी है। आज सुबह haryana के अंतर्गत करनाल के तरावड़ी स्टेशन के पास एक मालगाड़ी के आठ डिब्बे पटरी से उतर गए। आपको बता दें कि इस हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। हालांकि इस हादसे के कारण दिल्ली अंबाला रेल ट्रैक प्रभावित हुआ है, जिसके कारण कई ट्रेनें रद्द भी की गई हैं। वहीं दूसरी ओर ये हादसा कैसे हुआ, इसकी जांच भी जारी है। बता दें, मालगाड़ी दिल्ली से अमृतसर जा रही थी। फिलहाल पटरियों पर से मलबा हटाया जा रहा है, इसमें समय लग सकता है। हालांकि रेलवे विभाग इस पर तेजी से कार्य कर रहा है। बताते चले, दिल्ली अंबाला रेलवे लाइन पर ट्रेनें रोक दी गई हैं। गौरतलब है कि पिछले महीने की शुरुआत में haryana के faridabad रेलवे स्टेशन के पास कोयले से लदी एक मालगाड़ी के दो डिब्बे पटरी से उतर गए थे। हालांकि उस घटना में भी किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं आई थी। haryana सरकार ने सभी धर्म गुरुओं के उत्थान और उनके समग्र कल्याण के उद्देश्य से haryana अर्चक पुजारी और अन्य नियुक्त धार्मिक पेशेवर कल्याण board H A P W B का गठन किया है। इसका मुख्य उद्देश्य धार्मिक गुरुओं की आर्थिक स्थिति का व्यापक विश्लेषण कर उनकी सेवाओं के अनुसार न्यूनतम वेतन की सिफारिश करना है। इसके साथ ही धर्म गुरुओं के पेशेवर और व्यक्तिगत जीवन के लिए अनुकूल और सहायक वातावरण सुनिश्चित करना भी बोर्ड के मुख्य उद्देश्यों में शामिल है। वहीं राज्य के पूर्व सी एम मनोहर लाल ने दो साल पहले करनाल में भगवान श्री परशुराम महाकुंभ के कार्यक्रम में पुजारी व पुरोहित कल्याण बोर्ड के गठन की घोषणा की थी, ताकि उन्हें एक निश्चित न्यूनतम तय किया जा सके। इस घोषणा के दो साल बाद भाषा एवं संस्कृति विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव वी उमाशंकर की ओर से इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके तहत बोर्ड धार्मिक गुरुओं की मौजूदा आर्थिक स्थिति, उनके जीवन यापन की लागत का विश्लेषण करेगा।
ताकि उनके जीवन यापन के अनुरूप न्यूनतम राशि दी जा सके। अधिसूचना के मुताबिक धार्मिक गुरुओं का वेतन उनकी ओर से प्रदान की जा रही है बहुमूल्य सेवाओं के अनुरूप होगा ताकि उनकी वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित हो सके। बताते चलें कि इस बोर्ड के अध्यक्ष राज्य के मुख्यमंत्री ही होंगे। विधानसभा चुनाव से पहले राजनीति पार्टियों में हलचल पैदा हो गई है। वहीं नेताओं का पाला बदलने का दौर भी चालू हो चुका है। दरअसल सोमवार को इनेलो के पानीपत के डॉक्टर राजपाल रोड ने इनेलो को अलविदा कह दिया है। उनके पास इनेलो के जिला कार्यकारी अध्यक्ष का पद बताया गया है। दरअसल उन्होंने चंडीगढ़ में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने विपक्ष पर वार करते हुए कहा कि बीजेपी को हरियाणा में अपनी हार का एहसास हो गया है, इसीलिए वे जनता की नज़रों में धूल झोंकने के लिए आनन फानन में घोषणाएं कर रही है, लेकिन जनता अब उनके झांसे में नहीं आने वाली। साथ ही उन्होंने कहा कि जनता चुनाव में बीजेपी से दस साल के अत्याचार का बदला लेगी और इस बार प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाएगी। वहीं उन्होंने डॉक्टर राजपाल रोड को पार्टी में पूर्ण मान सम्मान देते हुए ये भरोसा दिलाया है कि उन्होंने कहा डॉक्टर राजपाल रोड बहुत मेहनती नेता हैं, उनके आने से कांग्रेस और मजबूत होगी। प्रदेश में इनेलो व जजपा का कोई जनाधार नहीं है। लगातार कांग्रेस का कुनबा विस्तार ले रहा है और नए लोगों के साथ आने से प्रदेश में सत्ता परिवर्तन की लहर और जोर पकड़ती जा रही है। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए देश रोजाना। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए देश रोजाना का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही देश रोजाना की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।